नमस्कार्ट वागत है आप सभी का डेड़ेडी न्यूज में आज हम आप को एक ऐसी खबर बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप जरूर फैर्रान भैजाएंगे और सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि क्या ये बात सच है जी हाँ हम बात कर रहे हैं ये बैंकों को चुना लगा कर भाग जाने वाले माल्या की माल्या ने भले ही बैंकों बैंकर्स की जिनदगी उजारने में कोई कसर ना छोड़ी हो मगर वे अपनी जिनदगी सवारने का कोई मौका नहीं छोड़ना चाते लगजरी लाइश जीने वाले मालयाद hour की शुरू से ही लड़किया कमजोरी रही है भले ही इस वक्त मालया के बेटे से धाट की साधी की उम्र हो लेकिन माल्या मानते हैं कि अभी उनकी शाधी के पंधन में बनने वाली उम्र पची है जी हाँ अब आप सोच रहे होंगे कि आखिरकार भगोडे माल्या किसके साथ शादी रचाने वाला है तो चलिए हम आपको बता ही देते हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले साल माल्या जब लंदन भाग गया था तो उस समय उसके साथ एक सीट्रेट लेडी थी फबरों के अनुसार माल्या ने पहले इस महिला को नौकरी पर रखा था और बाद में गर्ड फ्रेंड बना लिया आपको बता दें कि 2 मार्च 2016 को जब लंडन भागा था तो इसके साथ विमान में उसकी गर्ल फ्रेंड भी साथ थी विजय माल्या और उनकी गर्लफेंड पिंकी लालवानी ने कुछ समय पहले अपने साथ रहने की तीसरी सालगिरा मनाई है पिंकी लालवानी विजय माल्या के अच्छे और बुरे समय में हमेशा साथ रही है वे माल्या पर लंडन में चल रहे केस की सुनवाई के समय भी भैठी हुई दिखाई देती हैं खबरों के अनुसार वे जल शादी कर सकते हैं फिलहाल दोनों लिविंग रिलेशन्शिप में रह रहे हैं